Hello friends, welcome to the Green Piston. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं yezdi roadster और KTM duke 200 के बारे में। ये एक कंपैरिजन वीडियो होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि इन दोनों में से कौन सी bike ज़्यादा बेहतर है। अगर आप इन फ्यूचर इन दोनों में से किसी एक bike को परचेज करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं इन दोनों ही bike के लुक्स को लेकर। दोनों ही bike यहाँ आपको स्टनिंग लुक के साथ में मिलने वाली है। दोनों ही bike का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव आपको दिखाई देगा। बात अगर yezdi roadster को लेकर की जाए तो यहाँ आपको एक retro plus modern style bike नज़र आने वाली है। ये bike आपको देखने में काफ़ी ज़्यादा हैवी भी दिखाई देगी एंड yezdi ने इस bike को काफ़ी ग्रेसफुली डिज़ाइन किया है। वहीं अगर बात की जाए KTM duke 200 के बारे में तो यह आपको एक प्रॉपर नेकेड स्पोर्ट मशीन मिलने वाली है। इस bike के जो लुक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव एंड शार्प आपको दिखाई देने वाले हैं एंड bike काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न भी दिखाई देती है। यहाँ अगर लुक के मामले में किसी एक bike को चूज़ करना हो तो ये एक मुश्किल काम है। वैसे भी जो लुक्स हैं वो सब्जेक्टिव होते हैं, ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन कि किसको कौन सी bike ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप कमेंट सेक्शन में ये बता सकते हैं कि आपको इन दोनों ही bike में से लुक किस bike का ज़्यादा बेहतर लगता है। अब बात करते हैं इन दोनों ही bike के engine को लेकर। yezdi roadster में आपको दिखाई देगा 334 सीसी का single cylinder liquid cooled engine जो कि प्रोड्यूस करता है 29 पीएस की पावर एंड 29.4 एनएम का टॉर्क। ये engine आपको 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ में मिलने वाला है। वहीं duke 200 के अंदर आपको दिखाई देगा 199 सीसी का single cylinder liquid cooled engine जो कि प्रोड्यूस करता है 25 पीएस की पावर एंड 19.3 एनएम का टॉर्क। ये engine भी आपको 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ में मिलने वाला है। यहाँ अगर आप पावर फिगर की तरफ ध्यान देंगे तो आपको दोनों ही bike के बीच में डिफरेंसेस मिलने वाले हैं। बात अगर पीएस को लेकर की जाए तो आपको 4 पीएस की पावर ज़्यादा मिलने वाली है yezdi roadster के अंदर एंड अगर बात टॉर्क को लेकर की जाए तो आपको मोर देन 10 एनएम का टॉर्क ज़्यादा मिलने वाला है yezdi roadster में। लेकिन अगर आप इन दोनों ही bike को टेस्ट राइड करते हैं तो आपको दोनों ही bike का जो पिकअप है वो काफ़ी हद तक सिमिलर ही दिखाई देगा एंड जो टॉप स्पीड है वो भी आपको दोनों ही bike की सिमिलर ही दिखाई देने वाली है। दोनों ही bike आपको 140 प्लस के एम पी एच की स्पीड प्रोवाइड कर सकती हैं, यानी यहाँ आपको टॉप स्पीड एंड पिकअप के मामले में दोनों ही bike काफ़ी हद तक सिमिलर ही परफॉर्म करते हुए नजर आने वाली है। अब बात करते हैं इन दोनों ही bike के वेट को लेकर। roadster के अंदर आपको मिलने वाला है 194 किलोग्राम का वेट, वहीं duke 200 आपको दिखाई देगी 159 किलोग्राम वेट के साथ में, यानी दोनों ही bike के बीच में यहाँ आपको 35 किलोग्राम वेट का डिफरेंस दिखाई देने वाला है। ये भी एक वजह है कि ज़्यादा पावर होने के बावजूद भी ये bike बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं नज़र आती है duke 200 के कंपेयर में, क्योंकि यहाँ पे 35 किलोग्राम वेट आपको ज़्यादा मिल रहा है yezdi roadster के अंदर।
अब बात करते हैं इन दोनों ही bike के फ्यूल टैंक कैपेसिटी को लेकर। yezdi roadster में आपको दिखाई देगा 12.5 लीटर का फ्यूल टैंक, वहीं duke 200 आपको मिलने वाली है 13.4 लीटर फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ में। यानी यहाँ आपको approximately 1 litre fuel tank capacity ज़्यादा दिखाई देगी duke 200 के अंदर। साथ ही अगर माइलेज फिगर को लेकर बात की जाए तो आपको duke 200 प्रोवाइड करने वाली है अप्रॉक्सीमेटली 30 से 32 के एम पी एल का माइलेज। वहीं yezdi roadster आपको प्रोवाइड करने वाली है 28 से 30 के एम पी एल का माइलेज। यानी माइलेज के मामले में यहाँ आपको duke 200 थोड़ा सा आगे नजर आने वाली है। अब बात करते हैं इन दोनों ही bike के ग्राउंड क्लियरेंस को लेकर। duke 200 के अंदर आपको दिखाई देगा 155 mm का ग्राउंड क्लियरेंस, वहीं yezdi roadster आपको दिखाई देगी 175 mm ग्राउंड क्लियरेंस के साथ में। अगर हम लोग इंडियन रोड कंडीशन के हिसाब से देखते हैं तो आपको yezdi roadster का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो डिसेंट दिखाई देगा। यानी कि अगर आप इस bike को ख़राब रोड कंडीशन में टूटे फूटे रास्तों के ऊपर राइड करते हैं तो ये bike नीचे हिट होकर स्क्रैच होकर आपको परेशान नहीं करने वाली है। वहीं duke 200 का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो सोलो राइड करने के हिसाब से ठीक ठाक है, लेकिन अगर आप इस bike को पिलियन के साथ में राइड करते हैं तो ये bike नीचे हिट होकर स्क्रैच होकर आपको परेशान करने वाली है। मोस्ट ऑफ the time आपको ये जो परेशानी है वो किसी हाई बम को क्रॉस करते हुए फेस करनी पड़ेगी। यानी कि ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में यहाँ आपको yezdi roadster एक ज़्यादा बेहतर मशीन मिलने वाली है। बात अगर इन दोनों ही bike की सीट हाइट को लेकर की जाए तो आपको yezdi roadster के अंदर दिखाई देगी 790 mm की सीट हाइट, वहीं duke 200 आपको मिलने वाली है 822 mm सीट हाइट के साथ में। मैं ये बता देता हूँ कि अगर आपकी हाइट फाइव फाइव के अराउंड है तो आप आराम से इन दोनों ही bike को राइड कर सकते हैं। सीट हाइट की तरफ से आपको कोई इशू फेस नहीं करना पड़ेगा। इवन अगर आपकी हाइट फाइव थ्री के अराउंड भी है तो भी आप yezdi roadster को काफ़ी आराम से राइड कर सकते हैं। अब बात करते हैं इन दोनों ही bike के सस्पेंशन सेटअप को लेकर। yezdi roadster में आपको फ्रंट में दिखाई देगा simple telescopic 41 mm fork and rear में आपको मिलने वाला है ट्विन शॉक एब्जॉर्बर। वहीं duke 200 में आपको फ्रंट में दिखाई देगा 43 mm upside down fork and rear में आपको नजर आने वाला है मोनो शॉक सस्पेंशन। अगर हम लोग सस्पेंशन की फील को लेकर बात करें, सस्पेंशन की परफॉर्मेंस को लेकर अगर बात की जाए तो आपको दोनों ही bike सॉफ्टर सस्पेंशन सेटअप के साथ में यहाँ पर मिलने वाली है। यानी कि अगर आप इन दोनों ही bike को ख़राब रोड कंडीशन में टूटे फूटे रास्तों के ऊपर राइड करेंगे तो आपको ये दोनों ही bike गड्ढों को, पोर्टल्स वगैरह को काफ़ी अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब करते हुए नज़र आने वाली है। यानी सस्पेंशन की तरफ से आपको इन दोनों ही bike को राइड करते हुए परेशानियां फेस नहीं करनी पड़ेंगी। दोनों ही bike आपको काफ़ी हद तक सिमिलर ही परफॉर्म करते हुए दिखाई देंगी। लेकिन यहाँ अगर इन दोनों में से किसी एक bike को चूज़ करना हो तो yezdi roadster आपको थोड़ा ज़्यादा कंफर्ट प्रोवाइड कर सकती है।
अब बात करते हैं इन दोनों ही bike के ब्रेकिंग सेटअप को लेकर। दोनों ही bike आपको यहाँ पर डुअल चैनल एबीएस के साथ में मिलने वाली है। बात अगर ब्रेक साइज को लेकर की जाए तो आपको yezdi roadster में फ्रंट में दिखाई देगा 320 mm का डिस्क ब्रेक एंड रियर में आपको मिलने वाला है 240 mm का डिस्क ब्रेक। वहीं duke 200 में आपको फ्रंट में दिखाई देगा 300 mm का डिस्क ब्रेक एंड रियर में आपको मिलने वाला है 230 mm का डिस्क ब्रेक। अगर हम लोग ब्रेकिंग बाइट को लेकर बात करें, ब्रेकिंग परफॉर्मेंस की तरफ अगर ध्यान दिया जाए तो आपको दोनों ही bike ब्रेकिंग के मामले में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हुए दिखाई देंगी। दोनों ही bike से आपको ब्रेक की तरफ से कोई इशू फेस नहीं करना पड़ेगा। दोनों ही bike एनफ ब्रेकिंग बाइट आपको प्रोवाइड करने वाली है, यानी कि इन दोनों ही bike का जो ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है वो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिलने वाला है। अब बात करते हैं इन दोनों ही bike के टायर्स को लेकर। yezdi roadster में आपको फ्रंट में दिखाई देगा हंड्रेड बाई नाइन्टी का एटीन इंच का टायर एंड रियर में आपको मिलने वाला है वन थर्टी बाई एटी का सेवनटीन इंच का टायर। वहीं duke 200 में आपको फ्रंट में दिखाई देगा हंड्रेड टेन बाई सेवेंटी का सेवनटीन इंच का टायर एंड रियर में आपको दिखाई देगा वन फिफ्टी बाई सिक्सटी का सेवनटीन इंच का टायर। यहाँ अगर आप टायर साइजेस की तरफ ध्यान देंगे तो आपको duke 200 में फ्रंट एंड रियर दोनों ही जगह ज़्यादा वाइड टायर मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं इन दोनों ही bike के प्राइजेस को लेकर। duke 200 के लिए आपको पे करने होंगे 1.97 लाख रुपीस, वहीं yezdi roadster के बेस वेरिएंट के लिए आपको पे करने होंगे 2.06 lakh rupees and top variant के लिए आपको पे करने होंगे 2.13 लाख रुपीस। यहाँ जितने भी प्राइजेस मैंने बताए हैं ये एक्स शोरूम बताए हैं एंड राउंड फिगर में बताए हैं। अगर आप यहाँ प्राइजेस की तरफ ध्यान देंगे तो आपको yezdi roadster के लिए duke 200 के कंपेयर में 9000 रुपीज़ से लेकर 16,000 रुपीज़ ज़्यादा पे करने पड़ेंगे, यानी कि आपको yezdi roadster थोड़ा सा कॉस्टलियर साइड पर यहाँ पर दिखाई देगी। अब बात करते हैं इस वीडियो के कंक्लूजन के बारे में कि आपके लिए कौन सी bike ज़्यादा सही रहेगी, आपको कौन सी bike परचेज करनी चाहिए। तो मैं ये बता देता हूँ कि अगर आपको एक रेट्रो स्टाइल bike को राइड करना है, अगर आप अपनी bike के अंदर ज़्यादा बेहतर ग्राउंड क्लियरेंस चाहते हैं, अगर आपको एक ज़्यादा रिलैक्स सिटिंग पोस्चर वाली bike को राइड करना है एंड आपके लिए जो bike का price है वो मैटर नहीं करता है, तो फिर मैं ये कहूँगा कि yezdi roadster आपके लिए हो सकती है। वहीं अगर आपको एक प्रॉपर स्पोर्ट्स मशीन को राइड करना है, अगर आप अपनी bike के अंदर अपसाइड डाउन फॉर्क जैसे फीचर्स चाहते हैं, आप most of the time solo he ride करते हैं एंड थोड़ा सा जो लो ग्राउंड क्लियरेंस है आप उसके साथ में मैनेज कर सकते हैं एंड साथ ही आपके लिए bike का बजट भी मैटर करता है, तो फिर मैं ये कहूँगा कि KTM Duke 200 आपके लिए हो सकती है। वीडियो के लास्ट में मैं एक चीज़ मेंशन कर देता हूँ कि अगर आप इन दोनों में से किसी भी bike को परचेज़ करना चाहते हैं तो उसको एक बार टेस्ट राइड करके ज़रूर देखें। साथ ही अगर आप duke 200 या फिर yezdi roadster का दूसरी bike के साथ में कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो आपको इसी चैनल के ऊपर वो वीडियोस दिखाई दे जाएंगे। हो सका तो मैं आई बटन के अंदर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां जाकर वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं।
साथ ही आपको इन दोनों में से कौन सी bike ज़्यादा बेहतर लगती है अपने हिसाब से आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और चीज़ के बारे में बात करते हुए।